आज हम एक नए तरीके से आलू मेथी की सबजी बनाएंगे ये बहुती टेस्टी और चटपटी बनती है तो बनाना सुरू करते हैं आलू मेथी मसाला सबजी एक बड़ी साइस का मेथी का बंच लिया है इसके पत्ते निकाल दिये और पानी में 10 मिनिट के लिए मेथी के पत्ते को भीगो के रखा था ताकि इसके उपर जमी हुई दूल मिटे निकल जाएगी और इसके बाद इसे दो बार पानी से अच्छे से दो लिया है अभी हम इसे एकदम बारिक कट कर लेंगे दो मिडियम सैस का आलू का छिलका निकालके इसे मिडियम पीस में चौप किया है और आलू को हमें पानी में ही रखना है मेथी के पत्ते को एकदम बारिक कट कर दिया है कड़ाय में 3 टेबल स्पून तेल डालेंगे तेल गरम हो रहा है तभी हम इसमें खड़ा मसाला डालेंगे दो तेज पत्ता तीन लॉंग एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का दो हरी इलाइची को उपर से खोल के डालेंगे आधी टीजपून जीरा खड़ा मसाला को लो टू मिडियम फ्लेम पे खोस्बू आए तब तक भूनेंगे और थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाए तब तक इसे भूनना है एक मिडियम साइज का प्याज बारिक काट के लिए है मिडियम फ्लेम पे लगातार चला के प्याज ट्रांस्परन्ट हो जाए तब तक इसे भूनेंगे प्याज ट्रांस्परेंट हो गया है एक हरी मिर्ची को स्लेट करके लंबा पीस पे चौप किया है पांच लहसुन की कली और एक इच अद्रक का टुकडा को क्रस करके लिया है अद्रक लहसुन की पेस्ट एक टेबल स्पून जितने है साइज का टमाटर को मिक्सर जार में डालके पेस्ट बनाई है यह डाल देंगे अच्छी से चला लेंगे तेल सेपरेट हो जाए तब तक इसे भूनेंगे टमाटर का पानी जल गया है और तेल भी सेपरेट हो गया है एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर दो टीस्पून कस्मीरे लाल बिच पाउडर डालेंगे एक टीस्पून धन्याजीरा पाउडर एक टीस्पून नमक डालेंगे यह नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते है अच्छी से चला लेंगे आलू हमने चौप किया है ये डाल देंगे अच्छे से चला लेंगे टमाटर की प्यूरी बनाई थी वो मिक्सजार में एक चौथाई कप पाने डाल के लिया था ये पाने डाल देंगे अच्छे से चला लेंगे ढकन लगा के दीमी आज पे आलू 75-80% तक कूख हो जाए तब तक इसे कूख करेंगे 10 मिनिट के लिए दीमी आज पे आलू को कूख किया है और बीच में 2-3 बार चला लिया था हमने पानी डाला था वो भी पूरा सूप गया है आलू थोड़े सौफ्ट हो गये है लेकित अंदर से थोड़े से ये कच्छी है यादे 80% तक ये कूख हो गया है मेथी डाल देंगे अच्छ से चला लेंगे दो मिनिट धिमी आज पे धकन लगा के कूख करेंगे तीन टेबल स्पून फ्रेस मलाई ली है तक स्मूध हो जाए तब तक इसे फैट ना ही इसके बतले में आप फ्रेस क्रेम भी ले सकते ही भाजी का पानी सुख गया है और भाजी अच्छ से कोख हो गई है मलाई डाल देंगे अच्छ से चला के मिक्स करेंगे एक चौथाई कप पानी बाउल में डाल के ले लिया है चला के मिक्स करेंगे थोड़ा पानी और डालेंगे एक चौथाई कप पानी मैंने और डाल दिया है टोटल आधा कप जितना पानी डाला है धकन लगा के मीडियम फ्लेम पे चार से पास मिनिट के लिए कुक करेंगे इसे चार मिनिट के लिए कुक किया है आधि टीस्पुन चाट मिसाला डालेंगे आधि टीस्पुन गरम मिसाला पौडर अच्छे से चला लेंगे दो मिनिट धिमियाज पे कुक करेंगे चापाती, पराठा और दाल राइस के साथ सव कर सकते हैं आलू मेथी मसाला सब जिबन के रेडी हो गई है ये बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनी है आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में लेके जरूर बताईए तो बिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ